Hello friends, welcome to my channel. Friends, मैं आज आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आया हूँ। ये जो मैं आज की वीडियो बना रहा हूँ, ये मैं जो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट आते हैं पब्लिक डिमांड पे ये मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ कि जो लैंडलाइन फ़ोन में डिफरेंट टाइप के फॉल्ट आते हैं उनको हम कैसे रिमूव कर कर सकते हैं। साथ में जो लैंडलाइन फ़ोन में जो सर्किट बोर्ड लगी होती है उसमें जो डिफरेंट पार्ट्स लगे होते हैं वो कैसे काम करते हैं और हम कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं कि वो फॉल्ट है, वो कैसे ख़राब है। फ्रेंड्स, उसके लिए आपको एक मल्टीमीटर की और एक सोल्डरिंग आयरन की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपको क्या करना है कि अगर आप मेरे चैनल के अदर वीडियो में देख सकते हैं 400 की या 500 की आप एक छोटी सी किट मंगवा सकते हैं रिपेयरिंग की, जिसमें कि screw driver, multimeter, soldering iron, paste, flux और सारी चीज़ें होंगी, क्योंकि ये नॉर्मल रिपेयरिंग के लिए घर में ये किट होनी बहुत ही ज़रूरी है। चलिए फ्रेंड्स, अब मैं जो मैं अपने मेन मुद्दे पे आता हूँ कि अगर हमको ये लैंडलाइन फ़ोन में अगर कोई पार्ट फॉल्ट आया तो उसको हम कैसे रिपेयरिंग कर सकते हैं और वो उनके जो डिफरेंट पार्ट्स हैं उनकी चेकिंग कैसे कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अगर तो आपका आपने लैंडलाइन फ़ोन में अगर नो डायल टोन है, फ्रेंड्स अगर लैंडलाइन फ़ोन में डायल टोन नहीं आ रही है, जहाँ शॉर्ट है, जहाँ अंगेज टोन रह रही है, उस केस में आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको देखना है कि बी आर वन कहाँ पे लगा हुआ है। जिस तरह ये बी आर वन है, इसकी मैं आपको चेकिंग करना बताऊंगा। इसके क्या होता है, इसके टू लेग्स होते हैं, एक लेग्स इधर है, एक लेग नीचे है। ये सर्किट बोर्ड में लगा होता है प्रोटेक्शन के लिए कि जब पीछे से एक्सेस करंट आती है या एक्स्ट्रा वोल्टेज आती है या थंडरिंग के मौसम में या हम एसी में लगा देते हैं बच्चे, उससे क्या होता है, उसकी वजह से क्या होता है, ये जो बी आर वन होता है, जो आजकल के जो लेटेस्ट मॉडल हैं उनमें ये बी आर वन लगाते हैं। जो ओल्ड मॉडल थे वहाँ पे क्या होता है, ब्लू कलर का आपको दिखेगा, जिस तरह ये ब्लू कलर है ऐसे ही ब्लू कलर का आपको बी डी आर लिखा होगा वो दिखेगा। आपको उस केस में क्या करना है, सिंपल क्या करना है, आप जब वो मल्टीमीटर की मदद से चेक करना लगेंगे, जिस तरह ये ओपन दिख रहा है मतलब ये कंटिन्यूटी नहीं बता रहा है, जिसको कहते हैं कंटिन्यूटी। अगर ये बीप कर रहा है इसको कंटिन्यूटी कहते हैं, अगर ये बीप नहीं कर रहा है इसको कहते हैं कंटिन्यूटी नहीं कर रहा है। तो उस केस में क्या करना है आपको कि इसकी बी डी आर को आपको ब्रेक कर देना है, सर्किट से आपको बी डी आर निकाल देना है। ओपन करके इसको तोड़ के आप कटर की मदद से आप इसको एक लेग काट के कटर की मदद से इस तरह एक लेग इसकी आप काट देंगे। अगर ब्लू कलर का लगा हुआ है जहाँ पे, उसकी भी आपने एक लेग काट देनी है। अगर ब्लैक कलर का, जहाँ तो BDR लिखा होगा या BR1 लिखा होगा। अगर नो डायल टोन है, शॉर्ट फोन है या अंगेज फोन है, उस केस में मैं आपको ये फॉल्ट बता रहा हूँ। जे जे तो फॉल्ट नंबर वन आ गया कि अगर बी आर वन खराब है, अगर आप देखते हैं आपने बी आर वन की एक लेग काट भी दिया, आपने इसको ओपन कर भी दिया, फिर भी अगर सेट आपका नहीं चला, आपका फॉल्ट नहीं निकला, सेकंड केस में क्या करना है, जहां एल वन या एल टू लगा होगा। एल वन या एल टू क्या होता है, ये भी प्रोटेक्शन के लिए लगाया होता है। जिस तरह आपको इसकी कंटिन्यूटी दिखनी चाहिए, जिस तरह हम कर रहे हैं इसको मीटर की बीप ये करनी चाहिए। अगर ये बीप नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब एक्सेस वोल्टेज है जो वो इन कॉइल्स के बीच में, ये कॉइल्स हैं बेसिकली, रेजिस्टेंस भी हम इनको कह सकते हैं और कॉइल्स भी कह सकते हैं। इसका इनकी चेकिंग का क्या है कि ये कंटिन्यूटी दिखाते हैं। जिस तरह ये continuity B R one continuity नहीं दिखाता था, लेकिन ये जो बोथ हैं ये कंटिन्यूटी दिखाते हैं। ये हर कॉलर आईडी फ़ोन है या बेसिक फ़ोन है, हर फ़ोन में ये पार्ट्स लगे ही होते हैं। इस केस में हम क्या करेंगे, इनकी जो बोथ लेग्स हो, बोथ लेग होंगी, हम सोल्डरिंग आयरन लेके तो इनको हम शार्ट कर देंगे। जिस तरह मैं आपको बताता भी हूं फ्रेंड्स, उस केस में आपको क्या करना है, आप सोल्डरिंग आयरन की मदद से, जिस तरह आप देख रहे हैं जहां पे लिखा हो J P one jumper, that mean jumper, jumper ही है ये, मतलब क्या है कि इसके अंदर कॉइल ही है। अब इसको अगर ये ओपन दिख रही है, अगर इसमें कंटिन्यूटी नहीं है नहीं पीछे से जो मैंने आपको बताया था ये, तो इसको कैसे रिपेयर करते हैं ये भी मैं आपको बता रहा हूँ। आपको क्या करना है, एक वायर ले लीजिए, उस वायर में बहुत काफ़ी वो वायर के अंदर काफ़ी वायर्स होती हैं, उसमें एक वायर आप निकाल लीजिए। ये मेरी जो रिपेयरिंग वाले फ्रेंड्स अगर मेरी ये वीडियो देख रहे हैं, जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, उनके लिए भी ये वीडियो बहुत हेल्पफुल है, अगर वो लास्ट तक ये वीडियो देखेंगे तो। ये एक पॉइंट को मैंने सोल्डर कर दिया, उसके बाद ये दूसरे पॉइंट पे जहाँ पे जा रही है, दूसरे पॉइंट पे सोल्डर करके उसके बाद हम इसको क्या करेंगे, ब्रेक कर लेंगे। फ्रेंड जो काम ये इंटरनल कर रही थी, इंटरनल भी इसका काम क्या है, इसके अंदर कॉइल ही लगी हुई है, वो काम हमने ऊपर से जंपर लगा के काम इससे ले लिया। अगर ये ओपन दिख रही है जे पी वन या जे पी टू, कॉलर आईडी फ़ोन में जो लगी होती हैं, आप इनको भी चेक कर लीजिए। अगर ये ओपन है तो आप इनको भी शॉर्ट कर लीजिए। ये तो रहा फॉल्ट नंबर सेकंड। फिर भी क्या है कि इन केस क्या है कि आपने जिस तरह ये रिंगर है, रिंगर को आप खोल के देख लीजिए, इनकी कोई वायर ब्रेक है अगर, जिस तरह ये मैं रिंगर खोल रहा हूँ, इसका कैप खुल जाती है। अगर इनमें से कोई वायर ब्रेक है तो आप इसको सोल्डर कर लीजिए, अगर रिंग नहीं आ रही है। जब मैं रिंग का फॉल्ट बता रहा हूँ। आप बहुत फ्रेंड्स को मैं कहता हूँ कि रिंगर की आप वायर्स देखिए कि अगर स्पीकर लगा हुआ है, स्पीकर चेक कर लीजिए कि स्पीकर ठीक है या नहीं है, अगर रिंग नहीं बज रही है, रिंग नहीं आ रही है तो। अगर आप देख रहे हैं कि वायर्स तो ओके है लेकिन फिर भी रिंग नहीं आ रही है, सेकंड ऑप्शन क्या करना है आपको, उसके बाद जहाँ तो, तो बोर्ड के इस साइड आप देखेंगे जिस तरह इधर लिखा हुआ है J one, Z one, Z one zener diode है। हमने डी नाइन की तरफ नहीं जाना है, जेड वन की तरफ जाना है, जेड थ्री की तरफ जाना है या जेड टू की तरफ जाना है। हमको ये चेक करना है 98% फॉल्ट क्या होता है, जब भी एक्सेस करंट फ्लो होती है बी आर के वन जो चीज शॉर्ट होती है वो क्या होती है, जेड वन होता है, जेड टू होता है या जेड थ्री होता है। अगर आपके पास मल्टीमीटर है तो ठीक है, आप क्या कीजिए मल्टीमीटर की मदद से आप चेक भी कर सकते हैं। जिस तरह ये मैं चेक कर रहा हूं, ये बीप नहीं कर रहे हैं, बीप नहीं कर रहे हैं, डैट मीन ये ओके है, ये जेड वन ओके है। अगर ये इसने बीप किया डैट मीन ये शॉर्ट है, तो आपको क्या करना है, कटर की मदद से आप इसको क्या, इसको भी आप क्या कीजिए कि ब्रेक कर दीजिए। बहुत ही मेरे फ्रेंड्स का ये क्वेश्चन होगा कि अगर हम ये कोई पार्ट को ब्रेक ही कर देंगे तो फिर कैसे सर्किट चलेगा। फ्रेंड्स ऐसा कुछ नहीं है, ये जो पार्ट्स लगाए होते हैं ये प्रोटेक्शन के लिए लगाए होते हैं कि इन केस लाइफ में बोर्ड के अंदर अगर कोई एक्सेस वोल्टेज आ जाए तो हम इसको रिमूव करके भी पार्ट फोन सर्किट सर्किट चला सकें। जिस तरह हम बी आर काट के भी ये सर्किट चलेगा, अगर फ़ोन में डायल टोन या अंगेज टोन आ रही है या फ़ोन शार्ट है, उस तरह अगर जेड वन अगर शार्ट है हम इसको ओपन भी कर देंगे फिर भी ये फ़ोन चलेगा। उसके बाद हमको ये जेड थ्री भी आप चेक कर दीजिए, अगर अंगेज फ़ोन तब भी आ रहा है या रिंग नहीं आ रही है। अगर ये शार्ट है आप इसको भी ओपन कर लीजिए। उसके बाद जेड टू है इसको भी आप चेक कर लीजिए। लेकिन हमको क्या चेक नहीं करना है, डी वन, क्योंकि डी वन ये बहुत ही वन परसेंट केस में क्या होता है, डी वन, ये यहाँ पे डी वन या डी टू लिखा हुआ है ये शार्ट होते हैं, ये डी वन या डी टू लिखा हुआ है ये शार्ट होते हैं, ये शार्ट होते ही नहीं है। इसलिए हम ये भी शीशे के हैं, ये भी शीशे के हैं, लेकिन जो डी वन है उसके ऊपर ब्लैक कोटिंग की हुई है, शीशे के ऊपर ब्लैक कोटिंग की हुई है, इनको हमने चेक नहीं करना है। लेकिन जिनके ऊपर ब्लू कोटिंग है ये आप देख रहे हैं जिनके ऊपर ये ब्लू है, ये शॉर्ट होते हैं, इनको हमने चेक करना है। इसके ऊपर भी ब्लू कोटिंग है, डैट मीन ये जीनियर है। जहां जेड वन लिखा होगा डैट मीन्स वो जीनियर है, ठीक है। उसके बाद मैं आपको एक और फॉल्ट बताता हूँ। बाकी बहुत पार्ट लगे होते हैं, ये कैपेसिटर लगे होते हैं, जिस तरह ये कैपेसिटर आप देख रहे हैं, 100 माइक्रोफैरेड 16 वोल्ट, 100 माइक्रोफैरेड 60 वोल्ट। बहुत फ्रेंड क्या करते हैं, इन कैपेसिटरों को चेक करना शुरू कर देते हैं। फ्रेंड्स, कभी भी ये कैपेसिटर हैं ये कभी शॉर्ट नहीं होते हैं, इसलिए हमको इनको चेक नहीं करना है। उसके बाद अगर हम कोई फॉल्ट और भी हमारा ख़राब हो सकता है, वो है ये transistor. ये जिस तरह लिखा है 92 transistor, इसका नंबर होता है 92 transistor. ये आप देख रहे हैं 92 और इसकी बैक साइड में लिखा हुआ है 42। अगर फिर भी जब आपका फॉल्ट नहीं लग, लग, निकल रहा है तो आपको क्या करना है, ये बोथ transistor 92 और 42 आपको क्या करना है, चेंज करना है। इनका भी मैं आपको चेकिंग का प्रोसेस बता देता हूँ। अगर आपने इसके बोथ, इनके 3 लेग्स होती हैं transistor की, अगर आपने फर्स्ट लेग और लास्ट वाली लेग आपने चेक की, मीटर से चेक की, अगर ये बीप कर गई फर्स्ट लेग और लास्ट वाली लेग, तो डैट मीन ये transistor शॉर्ट है। अगर ये बीप नहीं की तो डैट मीन ये transistor ओके है। इसका क्या चेकिंग प्रोसेस क्या होता है, बीच में से लगा के इस तरह और इस तरह आपने चेक करेंगे तो मीटर में कंटिन्यूटी आनी चाहिए। और एक बारी आपने जब सुई चेंज की इसकी तो कंटिन्यूटी नहीं आनी चाहिए। फ्रेंड, ये ही ये सारे फॉल्ट हैं जो तकरीबन Landline फ़ोन में आते हैं। अगर मेरे जो चैनल में वीडियो है सारे ही Landline फ़ोन से रिलेटेड वीडियो हैं। अगर आपका यो हल नहीं हो रहा है फॉल्ट तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं कि हमारा ये मॉडल नंबर है तो रिपेयरिंग नहीं हो रहा है हमसे, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, तो मैं आपको डेफिनेटली वो आप मुझे व्हाट्सएप में सर्किट बोर्ड की पिक भी भेज सकते हैं, तो मैं आपको मैं आपको पूरा ही मतलब सर्किट देख के बता दूंगा आपको कौन सा आप पार्ट चेक कीजिए, तो आप इजीली घर बैठे अपना जो Landline फ़ोन है वो रिपेयर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो please do subscribe and like my channel. Thank you very much.